Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के इस वीडियो के जो टॉपिक का रिक्वेस्ट है वो सुमंता दास जी की तरफ से आया है। इन्होंने सवाल पूछा है कि KTM 125 Duke जिसमें 125 CC का इंजन है वो बाकी के 125 CC के इंजन के Bike के मुकाबले ज्यादा पावर और ज्यादा torque कैसे प्रोड्यूस कर पाता है, जबकि इसका mileage बाकी के 125 CC के Bike के मुकाबले कम होता है। तो इसी के बारे में आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। मैंने तीन Bike का एग्जांपल लिया है। पहला Bike है hero ग्लैमर, दूसरी Bike जो है वो है honda शाइन SP 125 और तीसरी Bike है KTM 125 Duke. फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे यह भी क्लियर कर दूं कि आगे जो पॉइंट्स मैं आपको बताने वाला हूं वो सिर्फ 125 CC के Bike के लिए लागू नहीं होते हैं। वो आप किसी भी CC के Bike को या कितने भी CC के Car को अगर आपस में कंपेयर करो तो उनमें भी वो पॉइंट्स वैलिड होते हैं। वैसे अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है, कोई भी क्यूरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो। MECHANICAL TECH HINDI के नाम से ही इंस्टाग्राम आईडी भी है। तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको इन तीनों Bike के कुछ जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है जो जरूरी है वो बता देता हूं। देखिए, सबसे पहले जो hero ग्लैमर है उसका इंजन की कैपेसिटी है 124.7 CC, honda शाइन के है 124 CC और जो KTM 125 Duke है उसका भी है 124.7 जो CC. अब मैं आपको बता दूं कि इंजन के CC के मुकाबले में ऑलमोस्ट तीनों ही Bike सेम ही है, लेकिन अब यहां पे बात आता है मैक्सिमम पावर आउटपुट का और मैक्सिमम torque का। अब देखिए, जो मैक्सिमम पावर है hero ग्लैमर का वो है 10.87 PS एट 7500 RPM। अब जो मैं आपको RPM बताने वाला हूं उस पे आप बहुत ज्यादा गौर कीजिएगा क्योंकि RPM का ही सारा खेल होने वाला है। अब जो honda शाइन का है मैक्सिमम पावर आउटपुट वो है 10.8 एट द रेट 7500 RPM और जो KTM 125 Duke है उसका है 14.5 एट द रेट 9250 RPM। अब मैं आपको तुरंत मैक्सिमम torque भी बता देता हूं तीनों Bike का, ठीक है। hero ग्लैमर का है 10.6 newton metre at the rate 6000 RPM, honda Shine का है 10.9 एट द रेट 6000 RPM और जो KTM जो हमारा 125 Duke है उसका है 12 newton metre at the rate 8000 RPM। अब जो मैक्सिमम पावर और जो मैक्सिमम torque का डेटा है अगर आप उसमें गौर करोगे तो जो KTM 125 Duke है भले इंजन की कैपेसिटी सेम है लेकिन इसका RPM बाकी के दोनों के Bike के मुकाबले ज्यादा है। अब देखिए, सारा खेल यहां पे RPM का निकलकर आ जाता है। फ्रेंड्स, आसान लफ्जों में कहना हो तो RPM का फुल फॉर्म होता है रोटेशन पर मिनट या फिर रेवोल्यूशंस पर मिनट, यानी कि एक मिनट में ये जो क्रैंकशाफ्ट आप देख रहे हो जो कि इंजन के अंदर में होता है, ये क्रैंकशाफ्ट एक मिनट में कितनी बार घूम पा रहा है। और मैं आपको यहाँ पे ये भी क्लियर कर दूं कि ये जो क्रैंकशाफ्ट आप देख सकते हो कनेक्टिंग रॉड के हेल्प से ये जो पिस्टन है इससे कनेक्टेड है और पिस्टन जो है जब ये अप डाउन इसका मूवमेंट होता है, जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन होता है, उसके बाद ही ये क्रैंकशाफ्ट घूम पाता है। और ये जो पिस्टन है वो जितना तेजी से इंजन के Cylinder के अंदर में इसका रेसिप्रोकेटिंग मोशन होगा उतना ही तेजी से ये क्रैंक शाफ्ट घूमता है। अब इससे जुड़ा हुआ एक इंटरेस्टिंग डेटा है जो कि तीनों Bike का ही है, मैं आपको पहले वो बता देता हूं। मैं यहां पे अभी आपको बताने वाला हूं स्ट्रोक लेंथ। अब देखिए hero ग्लैमर का जो स्ट्रोक लेंथ है वो है 57.8 मिलीमीटर, honda शाइन का है 63.1 मिलीमीटर और KTM 125 Duke का है 47.2 मिलीमीटर। पहले तो आप ये गौर कर ले कि जो हमारा KTM 125 Duke का स्ट्रोक लेंथ है वो सबसे कम है। अब मैं आपको समझाता हूं कि स्ट्रोक लेंथ होता क्या है और इस टॉपिक से वो कैसे जुड़ा हुआ है। अब देखिए ये जो पिस्टन देख रहे हो आप, ये जो cylinder इंजन का इसके अंदर में, ठीक है, ये इस तरह से रहता है और पिस्टन का इस इंजन के cylinder के अंदर में अप डाउन अप डाउन यानी कि रेसिप्रोकेटिंग मोशन होते रहता है। चूंकि KTM 125 Duke का जो स्ट्रोक का लेंथ है, ये जो ऊपर ऊपर जाना और ऊपर से नीचे आना, वो सिर्फ और सिर्फ 47.2 मिलीमीटर है, इसलिए KTM 125 Duke में ये जो पिस्टन है वो ज्यादा तेजी से अप डाउन हो पाता और जिस वजह से ये जो हमारा क्रैंक शाफ्ट है वो KTM 125 Duke में ज्यादा तेजी से घूम पाता है। hero ग्लैमर और जो हमारा honda शाइन है उसमें ये जो स्ट्रोक लेंथ है वो KTM 125 Duke के मुकाबले ज्यादा है। तो फ्रेंड्स पहली बात तो RPM ज़्यादा होने के वजह से भी KTM 125 Duke का मैक्सिमम पावर और मैक्सिमम torque का जो आउटपुट है वो बाकी के दोनों bikes के मुकाबले ज़्यादा है। लेकिन सिर्फ RPM नहीं, यहाँ पे जो Compression Ratio है वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। फिर से मैं आपको एक डेटा दिखाता हूँ। अब देखिए hero ग्लैमर का जो Compression Ratio है वो है 9.9:1, honda शाइन का है 10:1 और जो हमारा KTM 125 Duke का है वो है 12.8:1। यहाँ पे KTM 125 Duke का Compression Ratio ज्यादा है। मैं आसान लफ्जों में समझाता हूं कि Compression Ratio बेसिकली होता क्या है। अब देखिए इंजन के cylinder के अंदर में जब हवा और petrol आता है, उस हवा और petrol को जो हमारा कंप्रेशन स्ट्रोक के टाइम पे पिस्टन के द्वारा कितना ज्यादा कंप्रेस किया जा रहा है, कितना ज्यादा दबाया जा रहा है, वही है Compression Ratio. और चूंकि KTM 125 Duke का सबसे ज्यादा है 12.8:1 है, इस वजह से यहां पे कंप्रेशन स्ट्रोक जो है वो ज्यादा बेहतर तरीके से हो सकता है और जितना बेहतर तरीके से हम हवा और petrol को कंप्रेस करते हैं उतना बेहतर तरीके से जो petrol है उसका बर्निंग होता है, combustion स्ट्रोक होता है, इग्निशन होता है और उस वजह से हम उस petrol से ज्यादा बेहतर एनर्जी रिलीज कर पाते हैं और जो एक्सप्लोजन है वो भी बेहतर होता है। तो Compression Ratio जो हमारा Compression Ratio है वो ज्यादा है, इस वजह से भी जो हमारा KTM 125 Duke है उसमें हमें जो torque और पावर आउटपुट है वो ज्यादा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एक और पॉइंट निकल कर आता है जो कि इससे जुड़ा हुआ है, वो है कि देखिए शायद बहुत से लोगों को नहीं पता होगा कि जो हमारा KTM 125 Duke है वहां पे दो नहीं चार वाल्व होते हैं, दो इंटेक वाल्व और दो एग्जॉस्ट वाल्व होते हैं। बाकी के जो हमारा hero ग्लैमर है या honda शाइन है वहां पे सिर्फ दो ही वाल्व है, एक इंटेक वाल्व और एक एग्जॉस्ट वाल्व।
अब इससे यहाँ पे ये फर्क आ जाता है कि जब हम लोग ज़्यादा वाल्व का यूज़ करते हैं, एक Cylinder में चार वाल्व होता है, तो जो हमारा इंटेक stroke है या जो हमारा एग्जॉस्ट stroke है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हो सकता है, यानी कि इंजन ज़्यादा बेहतर तरीके से सांस ले पाता है और जो हमारा एग्जॉस्ट गैसेस है वो भी बेहतर तरीके से निकल पाता है। इस वजह से भी ये जो हमारा KTM 125 Duke है उसका पावर और जो torque है वो ज़्यादा बेहतर होता है। तो इन तीन रीजंस की वजह से ही RPM, Compression Ratio और जो वाल्व है उसके वजह से ही आपको ज़्यादा बेहतर torque और पावर देखने को मिलता है KTM 125 Duke में। अब अगर mileage की बात कर ले कि mileage कम क्यों होता है, अब यहाँ पे डेटा ये कहता है, कंपनी ये क्लेम करती है कि hero ग्लैमर में आपको 64.10 का mileage मिल जाएगा, ठीक है, honda साइन में 65 kmpl का mileage मिल जाएगा, लेकिन KTM 125 Duke में 35 से 40 के आसपास का mileage मिलता है। ऑब्वियस सी बात है फ्रेंड्स, जब पावर कोई भी इंजन ज़्यादा प्रोड्यूस करता है तो उस पावर को प्रोड्यूस करने के लिए ज़्यादा फ्यूल को जलना पड़ता है, यानी कि ज़्यादा petrol को जलना पड़ता है। और चूंकि KTM 125 Duke में ज़्यादा petrol जलता है तो ऑब्वियस सी बात है जो एफिशिएंसी है फुल फ्यूल की वो कम हो जाती है, यानी कि आसान लफ्जों में जो mileage है वो भी कम हो जाता है। वैसे शायद बहुत से लोगों को नहीं पता होगा कि mileage और average जो है वो दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप Compression Ratio को सब अच्छी तरह समझना चाहते हो तो उसके ऊपर में भी वीडियो है, जो इंजन के CC का क्या मतलब होता है उसके ऊपर में भी वीडियो है, और torque, RPM और BHP क्या होता है इसके ऊपर में भी मैंने वीडियो बनाया है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उम्मीद है कि इस वीडियो में मैंने जो आपको जानकारी दी उससे आपको इस टॉपिक को समझने में आसानी होगी। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.